बढ़ती आवादी और खाद्यान सुरक्षा को देखते हुए क्रिशी उत्पादक्ता को आज बेहतर करने की चुनौती है वहीं रासाईनी खादों पर निर्भरता भी कम करने की आवशक्ता है ऐसे में वर्मी कमपोष्ट आधूनी खेती के लिए वर्दान साबित हो सकता है माना जाता है कि केचुआ खाद के महत्व को सन 1881 में चार्ल्स डार्विन ने एक लंबे अधेयन के बाद दुनिया को समझाया था आधिकाल से ही मिट्टी और मानव की मित्रता इन नन्हें केचुओं से रही है लेकिन समय बितने के साथ मिट्टी में केचुओं की कमी होने लगी ऐसे में आज केचुआ खाद के उत्पादन और परियोग को तेजी से बढ़ाने की आवशक्ता है केचुओं के बीच इसके प्रचार परसार के लिए प्रतिवधता के साथ कारिक कर रही है बिहार क्रिशिविश्विद्याले में वर्मी कंपोस्ट निर्मान की एकाई बर्स 2013 से संचाली थे मुख्य रूप से इस वर्मी कंपोस्ट एकाई का उदेश है कि फसल अबसेश यहों अबसेश्ट पदार्थों को कैसे क्रिश्योप्योगिय बनाया जाए इस से वर्मी कंपोस्ट तयार करने इक से जो मृदा का स्वास्त भी सुधरैगा और जो मृदा स्वास्त सुधरने से जो मनुष्य खेश्ती से उत्पन होने वाले फसलों का उप्योग करते हैं उसके स्वास्त में भी सुधार होगा अल्टिमेटली पूरे जीव जगत को इ हम जहां पर इसमें खड़े हैं यह हमारी कमर्शेल यूनिट है और इस यूनिट को हम हमारे विग्यानी डॉक्टर एकेशा की मदद से इसको इस्टाबिश किया गया था जिसको कि आज हम लाभ में अपने इसके पैकेजिंग प्रैंडिंग और मार्क्टिंग से आज इस बिहा सरल शब्दों में कहें तो कृत्रिम विधी से केचवा पालने को वर्मी कल्चर और इनहीं केचवा द्वारा बेकार कारवणिक पदार्थों से जैविक खाद बनाने की प्रक्रिया को ही वर्मी कम्पोष्ट या केचवा खाद कहते हैं मुख्य तौर पर केचवा खाद को दो विधी से बनाते हैं एक टैंक विधी और दूसरी धेर विधी केचवा खाद बनाने की यह विधी छोटे किसानों और पशुपालन के साथ अतरीक्त आय अरजित करने वाले उद्यम्यों के बीच सबसे परचलित विधी है इस विधी में साधरंत उचे अस्थान पर जोपड़ी नूमा घर बनाते हैं या बड़े अस्तर पर उतपादन लेने के लिए इस प्रकार के चदरे के शेड भी बनाये जाते हैं शेड के अंदर 4 मीटर लंबी एबं 1.2 मीटर यानि लगभग 7 मीटर चोड़ी और 1 मीटर उची टैंक बनाते हैं टैंक को ऐसा बनाये जाता है जिसकी नालियों की निकास एक सीध में इस प्रकार हो जिसमें की वर्मी वास संग्रह करने में मदद मिल सके टैंक तयार होने के बाद अब इसमें वर्मी कमपोष्ट बनाने की प्रकिरिया शुरू कर सकते हैं हम आपको यहां इन्रिस्ट यानि संबर्धित वर्मी कमपोष्ट बनाने की विधी बताएंगे सबसे पहले 60 प्रतिशत गोवर और 40 प्रतिशत हसल अवशेश में कई तरह के संबर्धक को मिलाकर तीन से चार सप्ता के लिए छोड़ देते हैं टैंक बिधी में हम कि 10 फिट लंबा, 3 फिट 4 और 5 फिट गहरा हम टैंक बनाते हैं और उस टैंक में नीचे में हम कंकर पत्थर डालते हैं कंकर पत्थर डालने के बाद उसके ऊपर 2-3 इंच हम बालू डालते हैं उसके बाद उपजाव मिटी 2 इंच डालते हैं उसके बाद उसे पानी से भली प्रकार हम भीगा देते हैं, भीगा देने के बाद केचुवा को डाल देते हैं, केचुवा डाल देने के बाद इसमें गोवर डाला जाता है, और गोवर डाल करके जब ये लगवक दो फीट उचा हो जाता है, तो उसके बाद हम उसको जो भी हम करते रहेंगे कि 60% नमी कम से कम उसमें निश्चित रूपेन बरकरार रहे हैं यहां ध्यान देनी बाली बात यह है कि बिना संबर्धित तत्वों को मिलाये हुए भी केच्वाक हाथ बनाया जा सकता है अगर जीन किसान भाईयों को यह तत्व आसानी से उपलब्ध नहों वह लेकिन ज्यादा असरदार बनाने के लिए हमने इसमें संबर्धित तत्वों को मिलाया है संबर्धित वर्मी कमपोष्ट बनाने के लिए प्रती किंटल गोबर में 100 गराम PSB और सुडो मुनास या एजोटो वेक्टर मिलाया जाता है इसके अलाबा आप एजोला भी मिला सकत हैं जो कि अब यह गोबर और अन्य मिश्रण के साथ एक संबर्धित वर्मी कमपोष्ट बनने के लिए तयार है जो बनने के बाद साधारन वर्मी कमपोष्ट से ज्यादा असरदार होगा टैंक में केचवो को बराबर मात्रा में टालते हैं प्रती टन गोबर में 1000-2000 केचवा डालना चाहिए अब इसके उपर पहले से तयार मिश्रण युक्ट गोबर को डालते हैं समान रूप से गोबर डालने के बाद 2-4 इंच मोटी पुवाल या सुखी पत्यों की परत बना देते हैं आप चाहें तो जूट के बोरे से भी ढख सकते हैं इसके उपर समय समय पर पानी की फुहार देते रहें ताकि इसमें प्रयाप्त नमी बरकरार रहे अब केचुओं ने अपना काम करना शुरू कर दिया है बीच बीच में इसका आप निरिक्षण करते रहें उपर में आपके चाय के पत्ती जैसी सनरचना बनने लगेगी तब आप उस कुवाल को हटा देंगे और चाय की जो आपके पत्ती जैसी सनरचना है जिसको आप बर्मी कास्ट कहते हैं या बर्मी कमपोस्ट कह लीजे कहते हैं उसको आप उपर से हटा लेते हैं हटा करके फि अब प्रतिशत इसकी जो भाग है वो इसे निकल करके चला जाए ये चीज़ ध्यान रखना चाहिए। 20 से 25 दिनों के बाद अब वर्मी कमपोष्ट तयार होने की प्रकिरिया में आ गया है। चाय पत्ती की तरह इस प्रकार दानेदार होने के बाद बीच बीच में वर्मी कमपोष्ट निकालते रहें और इसे चायदार जगह में इकत्र करें। फिर 4 mm की जाली से चाल लें। अब यह वर्मी कमपोष्ट पूरी तरह से खेतों में देने के लिए या पैकिंग कर बेचने के लिए तयार है। यहां से निकले हुए वर्मी वाश भी काफी महत्पूर्ण है। इसे इकठा कर फसलों में देने से काफी फायदे होते हैं। यदि आप इसमें से बर्मी वाश प्राप्त करना चाहते हैं। तो आप टेंक में टेंक तो वैसे भी ढालू होता है। उसके एक सीरे पर और लेडी छेद होता है। तो उसमें से 21 दीन तक आप पानी डालते रहें और जो कुछ पानी निकलता है उसे आप बेकार फेक दें। और 21 दीन के बाद जो पानी इकठा हो रहा है उसको आप इकठा कर लें। यही बर्मिवास है। इसमें 10% ये बर्मिवास, 10% गोमुत्र और 80% पानी यानि कि 100 ml बर संबंदी समस्याएं जो फसलों में पाई जाती है उस पर भी नियंतरन पाया जा सकता है। धेर विधी में टैंक विधी की अपेक्षा कम खर्च और संसाधन में वर्मी कंपोष्ट उत्पादन किया जा सकता है। टैंक विधी के समान ही धेर विधी की शुरुवाती तयारी की जाती है। यानि 60% गोबर और 40% फसल अवशेश के साथ समवर्धित तत्मों को मिलाना और फिर उसे 3-4 सपता के लिए पुवाल से ढख कर छोड़ देना। अब इन धेर के उपरी हिस्से में इस प्रकार से क्यारी नूमा गढधा बना लेते हैं। और इसमें केचुओं को समान रूप से डाल कर ढख देते हैं। केचुओं की संख्या प्रती टन गोबर में 1-2,000 होनी चाहिए। 20-25 दिनों के बाद जब चाय की पत्ती की तरह उपरी परत होने लगे तो इसे आप इस प्रकार से अलग कर लेते हैं। और छायदार जगह पर इकठा कर 4 mm की जाली से चाल लेते हैं। और आपका वर्मी कमपोश्ट तयार हो जाता है। कम खर्च में केचुआ खाद उत्पादन। किसान भाईयों, अगर आप बिना संसाधन या कम खर्च के वर्मी कमपोश्ट उत्पादन करना चाहते हैं, तो यह भी सम्भव है। आपके डिवड़ी, दलान या फिर पशुओं के आवास के आसपास जगा तो होती ही है। धेर विधी से आप इस प्रकार के साधारन भूस की जोपड़ी या किसी भी खाली पड़े चायदार जगा पर इसे बना सकते हैं। यहां तक की आप अपने बागीचे में भी वर्मी कमपोस्ट उतपादन कर सकते हैं। वर्मी कमपोस्ट उतपादन आसानी से कर सकते हैं। स्वरूजगार के लिए अपनाएं केच्वक हाद उतपादन। आज जब की युवा रोजगार के लिए कई तरह के विकल्प की तलाश कर रहे हैं वैसे में केचुवक हाद उत्पादन को भी सरलता से स्वरजगार का साधन बना सकते हैं आपके पास अगर निवेश के लिए कम पैसे हो तब भी आप खाली पड़े इस प्रकार के जगह में धेर विधी से काफी मात्रा में केचुवक हाद उत्पादन कर सकते हैं और आसानी से अपने आसपास के इलाके में बेच सकते हैं जैवी खेती के बढ़ते परचलन के बीच केचुवक हाद की मांग दिनो दिन बढ़ती जा रही है अगर आपके पास निवेश के लिए पैसे हैं तब आप विवसाईक अस्तर पर इस तरह के प्लांट लगा कर केचुवक हाद की पैकिंग और ब्रांडिंग कर बड़े अस्तर पर केचुवक हाद का विवसाय कर सकते हैं आज बड़े शहरों में और आउनलाइन शॉपिंग प्लेटफॉर्म पर पैक केचुवक हाद बेची जा रही है आप किसी नरसरी उद्यमी से संपरक कर भी अपने बिजनस को आगे बढ़ा सकते हैं अच्छी बात तो यह है कि केचुवा उत्पादन के उड़ेशी से किसी भी परकार के स्ट्रक्चर बनाने के लिए अथवा व्यवसायक अस्तर पर उत्पादन के शुरुवात के लिए सरकार द्वारा अनुदान भी दी जाती है बिहार सरकार ने बर्मी कंपोस्ट बैवसायक को बढ़ाने के लिए इसमें सबसीडी की भी घोसना कर रखा है और इसमें मूटे तौर पर आपको 40% सबसीडी दी जाती है तो यदि आप बिहार में इसका चाहते हैं तो निशित रूपें आप ज़्यादा बढ़ियां से आप इसको कर सकते हैं कारण यह है कि यदि पूरे देश के परिपेक्ष में यदि हम देखें तो 110 लाख टन एनपी के आपको मिल जाता है जो जितना हमारे पास गोबर है उससे और लगवक्त 74 लाख टन आपको एनपी के मिल जाता है जो फसल अबसेस है उसमें तो गोबर यदि 60 परसेंट और 40 परसेंट अबसेस मिला करके यदि हम करते हैं और बीहार हमारा सातमे नमबर पर है तो यहां پर बर्मिकंपोष्ट की अशीम संभाबना है तो जो हमारे यहां के नव्युवक्द हैं जो हमारे उध्यमी है वो इसमें आना चाहते हैं सरकार भी उनका सपोर्ट कर रही है और 40% अनुजान भी दे रही है उसका भी फैदा वो प्रोजेक्ट बना करके और सेक्रेटीरियर से ले सकते हैं। बिहार क्रिशी विश्विध्याले सबाउर वर्मी कमपोष्ट के बारे में आप सभी किसान भाईयों को संपूर्ण जानकारी और प्रशिक्षन के लिए प्रतिवधता से कारिकर रही हैं। आप यहां से संबर्धित केचुवा खाद खरीद सकते हैं, केचुवा खाद उतपादन करने के लिए केचुवा खरीद सकते हैं, एजोला पिट लगाने के लिए एजोला ले जा सकते हैं और समय समय पर चलने वाले प्रशिक्षन में भाग लेकर केचुवा खाद बनाने की विधी भी सिख सकते हैं आज कई किसान और उद्यम्य यहां के शांदार मॉडल को देखकर और यहां से प्रशिक्षन लेकर बेहतर तरीके से केचुवा खाद उपादन कर रहे हैं अजय को देखते हुए बजार की मांग को देखते हुए हमें अपने रोजगार की स्थापना करनी चाहिए और उसके ऐसे वो देश होने चाहिए कि जिससे देश को हमारे किसान भाईयों को हमारी धर्ती मा को एक अच्छे पोशे चत्टों का भी संचार हो यह वर्मी कम पोस्ट ऐसा स्वरुजगार का साधन है जिससे कि हम अपने किसान भाईयों की जरुरत को पूल कर सकते हैं रसायनों की अधिक जो हमारी रिक्वाइर्मेंट है जो उसको भी मिन्ट कर सकते हैं इसके माध्यम से और हम अपने जो यूरिया खात के लिए तरह के हम लाइनों में खड़े होते हैं उसकी जिगे पर हम कुछ भाग इसको मिलाने से और धीरे धीरे हमें जैविक खेटी पर आने पर हमारे स्वास्त भी इंप्रूब होता है इस तरह के कारक्यमों से हम परमी गम पोस्ट के उत्पादन से हम अपने देश ही नहीं अपने समाज के लोगों को अपने सभी किसान भाईयों ही नहीं अपने देश के सभी को सपोर्ट करेंगे जिससे कि हम अपने इन उत्पादों से अपने जो नुट्रिशन मिलने कारण उन सब की बहुत चमता भी बढ़ेगी और उनका स्वाव में भी बहुत अच्छा इजाफा होगा जिससे हम अपने जो हमारे है कि हमारी जमीन सुर्चित रहे, स्वस्त रहे और हम आप निरभर हो इसके लिए एक रोजगार की रूप में भी ये बहुत कारगर सिद्ध होगा कर दो कर दो हमारी जाफा हो